दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SAURABH ACADEMY पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं UGC NET phase 1 answer key के बारे में। तो UGC NET phase 1 answer key कब तक आ सकती है उस पर हम चर्चा करेंगे तो और जानेंगे पिछले साल का जो ट्रेंड रहे हैं और उसके अनुसार जो आपकी आंसर की है Phase 1 की वो कब तक आ सकती है और रिजल्ट का जो अपडेट है लेटेस्ट वो क्या रहने वाला है, कब तक रिजल्ट भी आ सकता है आपका। तो जो दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो बात करते हैं दोस्तों UGC NET phase 1 answer key के बारे में। तो दोस्तों पिछले साल का जो अनुमान लगाया जाए, जो ट्रेंड रहा है अभी तक UGC NET की परीक्षाओं में, तो जो उनकी आंसर की है UGC NET phase 1 की आंसर की है, आप मान सकते हैं कि ये आपको देखने को मिल जाएगी 18 से 20 मार्च के बीच में। जी बिल्कुल दोस्तों, UGC NET phase 1 की जो आंसर की है वो आपको 18 से 20 मार्च के बीच में देखने को मिल जाएगी। और इसका जो फाइनल रिजल्ट होगा दोस्तों वो एक साथ ही आएगा। आपके 5 चरणों में एग्जाम हो रहे हैं, phase 1, phase 2, phase 3, phase 5 में। तो जो फाइनल रिजल्ट होगा और जो फाइनल आंसर की होगी दोस्तों वो आपकी एक साथ ही आएगी, रिजल्ट वाले दिन ही आएगी। और जो प्रोविजनल आंसर की है जिस पे बच्चे चैलेंज कर सकते हैं, स्टूडेंट्स चैलेंज कर सकते हैं कि उन्होंने जो आंसर किया है और जो आंसर की जारी की है प्रोविजनल आंसर की UGC NET ने, तो अगर वो उससे मैच नहीं खाती है तो आप यहाँ पर अपना जो है आंसर चैलेंज कर सकते हैं और आपको समय दिया जाएगा उसके लिए। तो इसके लिए क्या करना है दोस्तों, आपको जैसे मैंने बताया 18 से 20 मार्च के बीच में आपकी Phase 1 की आंसर की आ जाएगी और उसका जो फाइनल रिजल्ट है दोस्तों वो आपको देखने को मिल सकता है 5 से 7 अप्रैल, यानी अप्रैल के फर्स्ट वीक में, अप्रैल फर्स्ट वीक में, यानी आप मान सकते हैं 5 से 7 अप्रैल के बीच में आपका जो फाइनल रिजल्ट है और जो आंसर की है वो मिल जाएगी आपको। उससे पहले आपको चैलेंज करने के लिए दिया जाएगा, आंसर चैलेंज कर सकते हैं आप, वो आप आंसर की आएगी जब प्रोविजनल आंसर की आएगी उसके बाद आप देख सकते हैं वहाँ पर। और जो phase 2, phase 3, phase 5 की है उसकी लेटेस्ट अपडेट भी हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.